नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Vidhilogy पर। राजस्थान हाईकोर्ट के द्वारा राजस्थान सिविल जज के लिए वैकेंसी अनाउंस कर दी गई है। तो हम देख लेते हैं कि आखिर ये कितनी पोस्ट के लिए अनाउंस की गई है, इसकी जो फॉर्म फिल की एप्लीकेशन की जो फिलिंग डेट है वह कब से स्टार्ट हो रही है और उसकी फ़ीस कितनी है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और इसका सिलेबस क्या है। तो देखते हैं। तो सबसे पहले अगर जैसे आप देख पा रहे हैं कि टोटल 120 पोस्ट के लिए यानी कि 120 पोस्ट के लिए जो है ये वैकेंसी अनाउंस की गई है। अब जो ये 120 पोस्ट हैं, ये यहाँ पर डिस्क्रिप्शन दिया गया है कि कौन सी कैटेगरी के लिए कितनी पोस्ट यहाँ पर दी गई हैं। इसके साथ ही ये जो दो एक सौ बीस जो पोस्ट आई है ये दो साल की है। 2020 की यानी 2020 की यहाँ पर 89 पोस्ट है और 2021 की यहाँ पर 31 पोस्ट है। तो इन दोनों का जो है डिस्क्रिप्शन यहाँ दिया गया है कि कौन सी कैटेगरी के लिए कितनी पोस्ट यहाँ पर दी गई हैं। तो इसे आप एक बार देख लीजिएगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो आरक्षण की अगर हम बात करते हैं कि कौन-कौन से वर्गों के लिए क्या आरक्षण रहेगा, तो इसके अंदर जो महिलाएं हैं उनके लिए जो आरक्षित पद हैं वह जो हॉरिजॉन्टल श्रेणी से जो आरक्षित किया जाता है वैसे किया जाएगा। इसके अलावा यदि हम दिव्यांगजनों की बात करें तो उनके लिए भी यहाँ पर आरक्षण की व्यवस्था है। इसके साथ साथ जो राजस्थान राज्य के एस सी, एस टी या ओ बी सी या अति पिछड़ा वर्ग से रिलेटेड जो हैं या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के जो व्यक्ति हैं उनके लिए जो राजस्थान न्यायिक सेवा अधिनियम जो है उस 2010 वाला, उसके अंदर जो शर्तें दी गई हैं उसके अनुसार जो है यहाँ पर आरक्षण दिया जाएगा। इसके साथ ही अगर हम बात करें कि जो सर्टिफिकेट्स होंगे जो यहाँ पर दिए गए हैं कि अगर कास्ट सर्टिफिकेट की अगर हम बात करते हैं तो वह जो कास्ट सर्टिफिकेट होगा वह किसी सक्षम प्राधिकारी द्वारा विहित रूप में नियम अनुसार जारी किया जाना चाहिए। तो जितने भी सर्टिफिकेट हैं, कास्ट सर्टिफिकेट हो जाए या जो सर्टिफिकेट ऑफ डिसेबिलिटी यानी दिव्यांगजनों के लिए जो सर्टिफिकेट होगा, तो ये सब जो है जो सक्षम प्राधिकारी है उनके द्वारा जारी किया जाना चाहिए। तो वो एक बार आप यहाँ पर देख लीजिएगा। इसके बाद अगर हम बात करें कि शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, मिनिमम एकेडमिक क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पर लॉ की डिग्री होना कंपलसरी है। लेकिन इसके साथ में यहाँ पर एक नोट दिया गया है कि जो स्टूडेंट्स अभी एलएलबी फाइनल ईयर में जो है अंतिम वर्ष में जो है पढ़ रहे हैं, अंतिम सेमेस्टर में हैं, तो उन्हें भी जो है यह फॉर्म जो है फिल करने की पात्रता है। लेकिन कंडीशन इसमें यह दी गई है कि जो मेंस अगर वो सिलेक्ट होते हैं तो मेंस एग्ज़ाम के लिए जब फॉर्म फिल किया जाएगा तब तक उन्हें अपनी एलएलबी एग्ज़ाम क्लियर कर लेनी है। तो ये आपको यहाँ पर रीड कर लेना है। फॉर्म आप फिल कर सकते हैं लेकिन मेंस एग्ज़ाम में आप तभी बैठ पाएंगे जब आपने एलएलबी क्लियर कर ली हो। इसके साथ ही जो दूसरी है वह है आयु यानी कि एज क्या होनी चाहिए। तो इसके अंदर भी एक इंपॉर्टेंट क्लॉज दिया हुआ है कि 1 जनवरी 2022 के दिन जो है 21 वर्ष की आयु पूर्ण कर चुकी हैं या फिर 40 वर्ष से अधिक के ना हो। तो 21 से लेकर 40 वर्ष तक का यहाँ पर नॉर्मली जो है एज लिमिट दिया है, लेकिन इसके अंदर कुछ रिलैक्सेशंस हैं। जैसे कि अगर आप जो कैंडिडेट हैं वह राजस्थान के एससी, एसटी, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग या ईडब्ल्यूएस यानी कि आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग एवं महिला आवेदकों के मामले में ऊपरी आयु सीमा को 5 वर्ष तक शिथिल किया जाएगा, यानी कि 40 प्लस 5, तो ये 45 ईयर्स हो जाएगा। ऐसा ही दिव्यांगजनों के लिए भी यहाँ पर उपबंध किया गया है। अब अगर हम बात करें तो इसमें जो स्पष्टीकरण दिया गया है कि जो व्यक्ति 2021 में अगर एग्ज़ाम हुई होती तो अगर जो है वो फॉर्म फिल करने के लिए एज लिमिट के अंदर होते, तो ऐसे जो व्यक्ति हैं, ऐसे जो कैंडिडेट हैं, वह भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगर वो 41 से हैं, लेकिन एक एक 2021 को, जैसा कि यहाँ मेंशन किया गया है कि अतः ऐसे आवेदक जो अपनी आयु सीमा की दृष्टि से दिनांक 1 जनवरी 2021 को उक्त परीक्षा में बैठने हेतु पात्र होते, वे इस परीक्षा हेतु आवेदन करने के लिए आयु सीमा की दृष्टि से पात्र हैं, तो वो यहाँ पर फॉर्म फिल कर सकेंगे। इसके बाद जो इसकी एग्जामिनेशन फ़ीस है वह एक हज़ार रुपये है जनरल वर्ग के लिए, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए जो कि क्रीमी लेयर में है, या अति पिछड़ा वर्ग जो क्रीमी लेयर श्रेणी से हैं, या फिर अन्य राज्य के जो स्टूडेंट्स हैं, यानी कि राजस्थान से छोड़कर अन्य राज्य जितने भी हैं, अदर स्टेट जितने भी हैं, उनके लिए जो फीस रहेगी वह वन थाउजेंड रुपीज़ रहेगी। इसके साथ साथ इसके अंदर एक कंडीशन आपको यहाँ पर याद रखनी है कि जो अन्य राज्य के यानी कि अदर स्टेट्स के जो स्टूडेंट या जो कैंडिडेट्स हैं जो फॉर्म फिल करने वाले हैं, उन्हें यहाँ पर कैटेगरी या जैसे कि अगर वो एस सी या एस टी या ओ बी सी से बिलोंग करते हैं, ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं, तब भी जो है उन्हें यहाँ पर जनरल कैटेगरी में ही काउंट किया जाएगा। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है जो अदर स्टेट से फॉर्म फिल कर रहे हैं। अब बात कर लेते हैं एग्ज़ाम के सिलेबस के बारे में। तो एग्ज़ाम के जो स्टेजेस हैं वो आपको पता ही होगा कि pre plus mains plus interview के आधार पर जो है ये एग्ज़ाम होती है। इसका जो सिलेबस है वह जो है लॉ, हिंदी और इंग्लिश तीन पार्ट में जो है ये प्री एग्ज़ाम होगी। जो लॉ के सब्जेक्ट्स हैं वो वही होंगे जो मेंस के अंदर पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड के अंदर पूछे जाते हैं। तो वो एक बार हम देख लेते हैं। तो इसका जो सिलेबस है वो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि लॉ के तो वही सब्जेक्ट हैं जो मेंस में है, और जो हिंदी के लिए जो यहाँ पर दिया गया है ये पूरा व्याकरण जो है हिंदी का वो यहाँ पर कवर किया गया है। तो ये आपको एक बार देख लेना है। और इंग्लिश के लिए भी यहाँ पर स्पेशली जो है सिलेबस बता दिया गया है कि आपको क्या उसके अंदर पढ़ना है। अब मेंस के अंदर जो पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड है वो हम देख लेते हैं कि इसका जो सिलेबस है उसमें क्या क्या आएगा। तो ये यहाँ पर दिया हुआ है, जो पेपर फर्स्ट है उसके अंदर कौन से सब्जेक्ट आएंगे और पेपर सेकंड है उसमें कौन से सब्जेक्ट आएंगे। तो ये आप यहाँ से स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं, या ये जो नोटिफिकेशन है ये हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर जो लिंक दी गई है Telegram चैनल की वहाँ पर अवेलेबल है, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये था इसका पूरा जो एग्ज़ाम सिलेबस और इसका जो फ़ीस क्या रहेगी, इसके अंदर कंडीशंस क्या रहेगी, एलिजिबिलिटी क्या रहेगी। अब बात कर लेते हैं इसकी एग्ज़ाम डे, जो एग्ज़ाम फॉर्म की जो डेट है वो कब से स्टार्ट हो रही है फिल होना। तो 30 जुलाई से जो है इस एग्ज़ाम के लिए फॉर्म फिल होना शुरू हो जाएंगे, जो कि लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट अगस्त 2021, यानी कि 31 अगस्त के दिन आखिरी डेट है फॉर्म फिल करने की। तो ये आपको याद रखना है मेन चीज़ कि कब से फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं और कब इसकी लास्ट डेट है, तो उसके पहले आपको इसको फॉर्म को फिल कर लेना है। उसके अलावा अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching, all the best.